जोहार दोस्तों, मैं Ranjit Kumar Study4Goals पर आप सबों का स्वागत करता हूं। I hope friends कि आप सबों को पता चल गया होगा कि JSSC CGL Khortha का सिलेबस बदल दिया गया है, क्योंकि पिछले ही दिन फ्रेंड्स नगर पालिका सेवा संवर्ग का नोटिफिकेशन जेएसएससी ने जारी किया, जहां पे जो खोरठा का सिलेबस है वह बदला हुआ है, पिछला सिलेबस से अलग है। तो फ्रेंड्स ये वैसे छात्रों के लिए थोड़ा सा सैड न्यूज़ है, क्योंकि पिछले एक साल से छात्र लगातार रात दिन एक करके खोरठा के कंटेंट को पढ़ रहे थे और मैं टेस्ट वगैरह में देख रहा था कि बच्चे और 98, 97 इस तरह से क्वेश्चन करेक्ट कर ले रहे थे। तो अचानक इस तरह से सिलेबस को बदल देना थोड़ा सा सही नहीं है। एज ए टीचर भी ये मेरे लिए नुकसानदायक है, क्योंकि मैं रात रात भर जग कर खोरठा साहित्य की अनुविधाएँ या फिर पोएम वगैरह जो सेक्शन थे उन्हें उनके हैंड रिटन नोट्स में तैयार किया था। तो ये सारे चीज़ें अब क्या हो गया, यूजलेस हो गया, क्योंकि यह अब सिलेबस में रहा ही नहीं। तो आज के सिलेबस में फ्रेंड्स हम क्या देखेंगे, तो सिलेबस का कंप्लीट एनालिसिस, साथ ही फ्रेंड्स Booklist जो सिलेबस है उसको किन बुक को पढ़ के उस सिलेबस को कंप्लीट किया जा सकता है, साथ ही फ्रेंड्स जानेंगे कि कितना प्रतिशत सिलेबस में बदलाव हुआ है, क्या कुछ नया है। तो एक बार सरसरी नज़र से मैं आपको बता देता हूँ, एक नोटिस है उस पर मैं डिस्कस करूंगा। उसके अलावा यह सिलेबस देखेंगे हम लोग कि नया वाला सिलेबस में क्या खास है, क्या कम है या ज़्यादा है। उसके अलावा उक्त सिलेबस को कंप्लीट करने हेतु जो प्रमुख किताबें हैं उनका मैं लिस्ट शामिल कर रखा हूँ, क्योंकि फ्रेंड्स थोड़ा सा सिलेबस ऐसा है कि आप मतलब समझ में नहीं आएगा कि कौन सा किताब कहाँ से परचेज करें, तो बुक, बुक का नाम आपको प्रॉपर पता होना चाहिए। उसके अलावा हम लोग डिस्कस करेंगे कि पुराने सिलेबस का कितना प्रतिशत है वर्तमान सिलेबस, तो कंप्लीट एनालिसिस मैं यहाँ कर रखा हूँ, ओल्ड सिलेबस न्यू सिलेबस कितना प्रतिशत कम हुआ, कितना प्रतिशत ज़्यादा हुआ और कितने कॉमन कंटेंट है। ठीक है, तो चलिए हम लोग आते हैं स्टार्टिंग से और देखते हैं आज का यह वीडियो। तो सबसे पहले फ्रेंड्स हम सिलेबस को देखेंगे, उससे पूर्व एक S4G का नोटिस है, इसे मैं जस्ट रीड कर दे रहा हूँ। यह नोटिस मैं सारे Study4Goals के प्लेटफॉर्म पे शेयर कर दिया हूँ, क्योंकि जेएसएससी के द्वारा जारी नोटिफिकेशन के अनुसार झारखंड सचिवालय नगर पालिका सेवा संवर्ग एवं JSSC CGL विशिष्ट योग्यता का खोरठा का सिलेबस बदल दिया गया। Study4Goals के सभी स्टूडेंट्स जो खोरठा कोर्स से जुड़े हैं उन्हें उसी कोर्स में नए सिलेबस के अनुसार बैक टू बैक कंटेंट उपलब्ध करवाए जाएंगे। इसके लिए कोई भी अतिरिक्त फी देने की आवश्यकता नहीं है। क्योंकि फ्रेंड्स जब मैं भी एज ए स्टूडेंट रहा हूँ तो 200-300 का स्टूडेंट लाइफ में मेरा बड़ा मोल होता है, सबके लिए अलग-अलग कंडीशन हो सकते हैं, लेकिन चूंकि जब कंटेंट बने और बच्चों को फ़ायदा ही नहीं हुआ तो और उसके, उसके लिए चार्ज ले लेना मुझे लगता है ये जायज़ नहीं है। तो इसलिए Study4Goals का यह फैसला है कि उसी कोर्स में सारे कंटेंट अपडेट किए जाएंगे और बैक टू बैक अपडेट किए जाएंगे। तो बेहतर निराश और हताश होने से बेहतर क्या है कि तैयारी में लग जाए। एक बथिया डोंगल महुआ और खोरठा लोकगीत के क्लासेस एवं खोरठा फुल लेंथ टेस्ट आज से ही प्रारंभ हो जाएंगे। तो जनरली फ्रेंड्स मैं स्टार्टिंग में मैं वही कंटेंट पढ़ाऊंगा जो हमने पीछे नहीं पढ़ रखा है, क्योंकि बहुत से सिलेबस में अभी मैं डिस्कस करूंगा तो आप पाएंगे कि कॉमन कंटेंट भी है। तो जो कॉमन कंटेंट है उन्हें डिस्कस नहीं करूंगा, जो कॉम्प्लिकेटेड है और जिसके नोट्स इजीली अवेलेबल नहीं है उन्हें हम स्टार्टिंग में पढ़ते चलेंगे ताकि बहुत कम समय में इसे कंप्लीट किया जा सके। बाकी इस सिलेबस का एक सार मैं बता देता हूँ। यह जो सिलेबस है फ्रेंड्स पुराने सिलेबस से बहुत कम है और थोड़ा सा कहेंगे आसान भी है, मतलब बहुत जल्दी इसको पढ़ा जा सकता है। तो एज ए ऑप्टिमिस्टिक और रियलिस्टिक इंसान के नाते मैं आपको बताना चाहूँगा कि यह सिलेबस सही है। आप मतलब बगावत करने का समय अभी नहीं है, क्योंकि सरकार उस मूड में भी नहीं है, किसी का सुनने वाली भी नहीं है। अभी वो सरकार का पूरा फोकस क्या है कि कैसे भी वो एग्जाम ले। तो हमारा क्या फोकस होना चाहिए एज ए स्टूडेंट, कैसे भी हम सिलेक्शन ले। तो यह भी सिलेबस को हम एक बाधा के रूप में देखेंगे अपने मंजिल तक पहुंचने में। और यह ध्यान रखिए कि हम उस हर चीज़ को टैकल कर लेंगे, उस हर चीज़ को अपने बस में कर लेंगे जो हमारी मंजिल, यानी अभी हमारा एज ए स्टूडेंट आपका गोल क्या है, तो जॉब फाइनल सिलेक्शन लेना। तो आपके फाइनल सिलेक्शन में जो चीज़ बाधा हो, चाहे वो नया सिलेबस हो, चाहे वो कंटेंट हो, चाहे कुछ भी हो, उसे क्या करना है, उसको जीत लेना है, उसको कंट्रोल कर लेना है, उसके अपने बस में कर लेना है, ठीक है। तो इन्हीं मोटिवेशन को ध्यान में रखते हुए हम इस सिलेबस को बैक टू बैक कंप्लीट करेंगे और फिर से आपका फुल लेंथ टेस्ट में 95 टू 98 क्वेश्चन सही मतलब करने लायक आपको बना देंगे। 100 भी कर सकते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। फिर भी कुछ मार्क्स हमको लेके चलना चाहिए क्योंकि कोई भी परिपूर्ण नहीं है। तो यह रहा फ्रेंड्स खोरठा का सिलेबस। तो खोरठा के सिलेबस में पहले व्याकरण में क्या थे, 7 से 8 टॉपिक थे, लेकिन अब थोड़ा सा यहाँ पे बढ़ा दिया गया। यहाँ पे वर्ण विचार, संज्ञा, सर्वनाम, लिंग, वचन, कारक, विशेषण, काल, क्रिया, समास, अव्यय, वाच्य, वाक्य के भेद, विपरीतार्थक शब्द और ऊनार्थक शब्द। ऊनार्थक शब्द मतलब जिस शब्द से संक्षिप्तता का बोध हो या प्यार या स्नेह दर्शाने के लिए जिस वर्ड को छोटा किया जाए वह ऊनार्थक शब्द होता है, ठीक है। तो ये रहा खोरठा में आपको ये पढ़ने, पहले कम था, अब थोड़ा सा खोरठा का व्याकरण का सेक्शन बढ़ गया। अब आते हैं खंड ख में। तो खंड ख में क्या है फ्रेंड्स, तो पद्य भाग। क में आपको व्याकरण सेक्शन था, खंड ख में पद्य भाग है, यानी पोएम वाला भाग। तो पोएम वाला भाग में जो पहले का सिलेबस था फ्रेंड्स वो बहुत वास्ट था, लगभग आपको 130 प्लस पोएम पढ़ने थे। उसमें भी एक क्या था, तो खंड काव्य था दामोदर कोराएं, तो जो कि बहुत मतलब एक कॉम्प्लिकेटेड भी है और वो उतना चीज़ों को ना दिमाग में कैच करना मुश्किल हो रहा था। तो वहाँ पे परिवर्तन किया गया फ्रेंड्स। अब क्या किया गया, तो खोरठा भाषा के लोकगीत शामिल किए गए। लोकगीत का थोड़ा सा आपको लोकगीत का परिभाषा पढ़ना है, परिचय पढ़ना है, खोरठा भाषा की लोकगीतों का वर्गीकरण पढ़ना है, 10 विविध गीतों का अध्ययन करना है। तो 10 विविध गीतों में क्या है, तो संस्कार गीत आपको 3 पढ़ने, कौन कौन, तो विवाह गीत, सहियारी गीत और छठियारी गीत। दूसरा है फ्रेंड्स पर्व त्यौहार गीत, जिसमें करम गीत 2 पढ़ना है और सोहराय गीत 1 पढ़ना है। टोटल कितने गीत पढ़ने, 3। श्रम गीत 1, बाल गीत 1, ऋतु गीत 1 और सामान्य गीत 1। तो इन सारे जो गीत का सेक्शन है, लोकगीत का सेक्शन है, उसे एक एक करके मैं, चूँकि पिछले बार ये सब सिलेबस में नहीं थे, तो अब जो क्लासेस होंगे Study4Goals पे, इन्हीं कंटेंट को मैं एक एक करके बताऊंगा और डिटेल बताऊंगा कैसे। देखिए Study4Goals के कंटेंट का एक ही उद्देश्य होता है कि आप कैसे ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। तो मार्क्स स्कोर करने वाले ओरिएंटेड कंटेंट होते हैं Study4Goals के, तो उसी प्रकार के कंटेंट आपको इन सब का हैंड रिटन नोट्स आपको देखने को मिलेगा। दूसरा फ्रेंड्स शिष्ट गीत या कविताएं, तो खोरठा भाषा की 10 प्रतिनिधि कविताएं एवं 10 गीत आपको पढ़ने हैं। कविताएं में फ्रेंड्स पहले के सारे बुक्स मतलब हटा दिए गए, मतलब पहले जो आपने जितना पोएम पे वर्क किया वो थोड़ा बेकार चला गया। अब एक बुक शामिल किया गया, एक पथिया डोंगल महुआ, और ये संतोष कुमार महतो के द्वारा इसका संकलन किया गया। तो इसके प्रथम 10 कविताएं आपको पढ़ना है। तो एक पथिया डोंगल महुआ बुक मार्केट में नहीं है, लेकिन Study4Goals के पास एक कॉपी है, तो अभी स्टार्टिंग में हम कोशिश करेंगे कि एक पतिया डोंगल महुआ के ही कंटेंट स्टार्ट करें और एक एक करके पोएम मैं आपको एक्सप्लेन करते चलूँगा और क्या क्वेश्चन वहाँ पे बनेंगे वह मैं आपको बताते चलूँगा। ख है फ्रेंड्स गीत, आपको मैं यहाँ पे ऊपर पढ़े कि 10 गीत भी आपको पढ़ने हैं। तो यह है 10 गीत, आप देख लीजिए। मांदर बाजे बांसी बाजे रे सुकुमार जी के द्वारा लिखा गया, बोने पाकल सैया कोयल दिनेश दिनमणि के द्वारा लिखा गया, सोहन लागे रे शांति भारत के द्वारा लिखा गया, कते सुंदर छोटा नागपुर दीपक सवाल ने लिखा है, हमर भारत महान अंबुज कुमार के द्वारा, मिली के रहिया प्रदीप कुमार दीपक के द्वारा, सांझे हाथ से झींगा फूल महेंद्र नाथ गोस्वामी के द्वारा, बोन रक्षा जीवन रक्षा अनीता कुमारी के द्वारा, सेवांतिक बाउंड्री मेला सुभद्रा कुमारी के द्वारा और जय माई जननी शिवनाथ परमाणिक के द्वारा। तो ये गीत आपको पढ़ने हैं। खंड ग में देखिए फ्रेंड्स गद्य भाग, मतलब क्या है यहाँ पे, तो जो कहानी वगैरह है वो, तो लोक कहानी में अब लोक कथा भी एक तरह से कहानी होता है। लोक कथा क्या होता है कि जनरली जो हम अपनी दादी माँ या फिर मतलब पूर्वजों से सुनते आते हैं वह लोक कथा होता है ना। तो आपको पढ़ने हैं कितने, 10 लोक कथा। तो सात भाई एक बहन, धनिक धदैनी, बूढ़ा बूढ़ी और सात पीठा, गुद पुचू रानी और कौआ, गोहाइल परब, बूढ़ी और ओकर नाती, दू बिहा के दुर्गति, केतकी फूल, लुरगर बेटी छुआ, खूंटा भीतर चिया गोटा। तो ये 10 लोक कथा पढ़ने, इसे आप कहानी समझिए। और शिष्ट कहानी में आपको पढ़ने हैं खोरठा भाषा की 8 आधुनिक कहानियाँ। तो यह जो सेक्शन है वह हो गया कॉमन, मतलब ये सारे कहानियाँ छाइयर और सोंध माटी जो पुस्तक है उसके 8 कहानियाँ हैं और ये सारे I hope कि ये आपको पढ़ने की जरूरत नहीं, क्योंकि आपने बहुत अच्छे से इसे पढ़ रखा होगा, ठीक है। अब नाटक में फ्रेंड्स आपको 4 नाटक पढ़ने थे, लेकिन अब यहाँ पे नाटक क्या हो गया है, एक हो गया है। तो मतलब समझ रहे हैं 75% नाटक का सिलेबस कम कर दिया गया है। तो नाटक बहुत बड़ा होता है, वहाँ से डीपली क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो एक नाटक होने से आपको थोड़ा सा स्कोर करने में फ़ायदा होगा, चीज़ों को आप इजीली याद कर पाएंगे, पात्र कैरेक्टर वगैरह कम होंगे तो आप कंफ्यूज नहीं होंगे। साहित्यिक निबंध की बात करें तो आपको 8 साहित्यिक निबंध पढ़ने हैं। एक जो है पहला भाई बहन के शुभ प्यार के प्रतीक परब करम और निबंध है, जो कि खोरठा निबंध जो बी एन ओहदार सर के द्वारा लिखा गया वहाँ से है। फूल कर परब सरुल और तकर प्रासंगिकता। और जो कुछ निबंध में जो है, ये निबंध का सेक्शन यहाँ है, देखिए कुछ खोरठा साहित्यकारों के व्यक्तित्व और कृतित्व का निबंध। मैं भी स्टार्टिंग में यहाँ 8 देखा तो 2 ही दिखा, लेकिन बाद में जाके नागपुरी वगैरह का सिलेबस देखा तो वहाँ पे 8 थे, जहाँ पे कुछ निबंध थे और लेखक के बारे में डिटेल में पढ़ना था। तो वहाँ से समझ में आया कि ये 8 इन सब का बात किया जा रहा है। भुवनेश्वर दत्त शर्मा व्याकुल, श्रीनिवास पानूरी, ए के झा, विश्वनाथ दसौंधी राज, विश्वनाथ नागर, विश्वनाथ प्रमाणिक, श्याम सुंदर महतो। तो 8 नहीं काउंट करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, 9 हो जाएगा। तो यहाँ पे लेखकों के बारे में व्यक्तित्व पढ़ना है और कृतित्व पढ़ना है, मतलब उनका क्या व्यक्तित्व है। एक वीडियो मैं बनाया हूँ श्रीनिवास पानूरी जी के बारे में, तो I hope कि 20 के प्लस लोगों ने देखा है। तो उस तरह के कंटेंट आपको यहाँ पे बाकी लेखकों को भी अगर आपने पढ़ रखा है तो आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छूटने वाला है। तो यह था फ्रेंड्स सिलेबस। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। किसी प्रकार का क्वेरी है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिखिए, मैं मतलब अपने स्तर से बेस्ट आंसर करने का प्रयास करूंगा। बाकी फ्रेंड्स अब आता है कि इन कंटेंट को कहाँ से पढ़ा जाए, सबसे बड़ा मुद्दा। तो अगर आप फ्रेंड्स सक्षम हैं, आपको अगर फाइनेंशियल प्रॉब्लम नहीं है तो बेहतर है कि ओरिजिनल टेक्स्ट बुक ले लिया जाए। लेकिन अगर आपके पास फाइनेंशियल इशू है तो don't worry, उसके लिए Study4Goals है, हमारे पास सारे बुक्स अवेलेबल हैं। हम उन सारे बुक्स को निचोड़, मतलब जो चीज़ें आपके लिए कारगर हो सकता है उसका hand written notes as soon as possible हम उपलब्ध कराने का बेस्ट प्रयास करेंगे और आपको अपडेट आज इवनिंग से ही देखने को मिल जाएगा। तो उक्त सिलेबस, जो जितना भी सिलेबस मैं डिस्कस किया हूँ, उन्हें इन किताबों से कंप्लीट किया जा सकता है। पहला जो पुस्तक है फ्रेंड्स व्याकरण के लिए, वह खोरठा साहित्य सदानिक व्याकरण ए के झा सर के द्वारा लिखा गया है और इसमें S4G previous year के क्वेश्चन अगर आप शामिल कर लेंगे और बाकी मैं भी ग्रामर पूरा पढ़ाया हूँ तो उसके हैंड रिटन नोट्स भी आपको ऑलरेडी Study4Goals app पे अवेलेबल है, तो वहाँ से भी कर लेंगे तो आपका ग्रामर सेक्शन कंप्लीट हो जाएगा। और बाकी बुक ये ले लीजिए खोरठा साहित्य सदानिक व्याकरण, क्योंकि यहाँ पे जो एग्जाम्पल है ना वही सबसे प्रश्न एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। अब अगला है फ्रेंड्स खोरठा भाषा लोकगीत हेतु क्या कौन सा पुस्तक लिया जाए, तो खोरठा लोक साहित्य शिवनाथ प्रमाणिक के द्वारा एक लिखी गई पुस्तक है जो कि आप देखेंगे झारखंड झरोखा वगैरह में मिल जाएगा, तो आप वहाँ से ले सकते हैं। खोरठा लोकगीतों का सांस्कृतिक अध्ययन डॉक्टर विनोद कुमार के द्वारा लिखा गया है, तो यह पुस्तक आप ले सकते हैं। शिष्ट गीत का बात करें तो एक पथिया डोंगल महुआ, क्योंकि इसके दस पोएम आपको पढ़ने हैं। सोहन लागेरे तो दिनेश दिनमणि का, तो जो दस लोकगीत आपको पढ़ने हैं वह सोहन लागेरे पुस्तक जो कि दिनेश दिनमणि जी के द्वारा लिखा गया, वहाँ से आपको सारे लोकगीत मिल जाएंगे, ठीक है। शिष्ट कहानी का बात करें तो I hope कि ये पुस्तक आपके पास ऑलरेडी होगा, छायर चितरंजन महतो चित्रा और सोंध माटी डॉक्टर विनोद कुमार जी के द्वारा लिखा गया, तो ये दोनों पुस्तक पुराने सिलेबस में था तो ये आपके पास होगा और इसके नोट्स भी मार्केट में बहुत अवेलेबल है। नाटक के लिए जो नाटक आपको पढ़ना है वह चाबी काठी, तो I hope कि इसका टेक्स्ट बुक आपके पास होगा, नहीं है तो आप ये इजीली इसका टेक्स्ट बुक भी मिल जाएगा आपको, कहीं पे भी ले सकते हैं। तो पहले जो चार नाटक पढ़ने थे अजगर, डाह, उदबासल कर्ण, तो उसमें अजगर, डाह और उदबासल कर्ण को हटा दिया गया। तो ये बहुत अच्छा है, मतलब, मतलब एज ए स्टूडेंट ये अच्छा है, मतलब बहुत कम समय में चाबी काठी को, चाबी काठी एक पढ़ने से मैं अभी डिस्कस किया कि एक होता है ना तो कैरेक्टर वगैरह में कन्फ्यूजन नहीं होता है, इसलिए आपको ध्यान में रहता है। साहित्यिक निबंध में खोरठा निबंध का doctor B N Ohdar sir का पुस्तक है, तो यह भी मार्केट में ईजिली मिल जाता है, तो यहाँ इसे भी आप परचेज कर लीजिए। साहित्यकारों के व्यक्तिगत एवं कृतित्व का पर निबंध, तो इस पे फ्रेंड्स Study4Goals का हैंड रिटन नोट्स दो तीन पे तो बना हुआ है, बाकी हम लोग एक वीक के अंदर सारे लेखकों का हैंड रिटन नोट्स अवेलेबल करा देंगे, तो आपको इसके लिए कोई बुक लेने की जरूरत नहीं है, इसे आप टेलीग्राम वगैरह से इन सारे मतलब नोट्स को आप डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी फ्रेंड्स उक्त जितना सिलेबस है उसका S4G कंप्लीट hand written notes, तो पिछले बार क्या था कि इतना ज़्यादा कंटेंट था कि उसका मतलब अगर जेरॉक्स भी आप कराएंगे तो हज़ार रुपया चला जा रहा था, लेकिन अभी क्या होगा मुझे नहीं लगता दो से तीन सौ रुपया में अगर आप जेरॉक्स कराएंगे तो पूरा कंप्लीट नोट्स आपको इस रेंज पे मिल जाएगा। तो हम लोग बैक टू बैक प्रयास करें कि इस बार मैं पूरा कोशिश करूँगा कि सारे कंटेंट मैं ही तैयार करूँ, मतलब मेरे द्वारा ही हैंड रिटन नोट्स में आपको अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है।
इसके अलावा फ्रेंड्स आगे जो टॉपिक है पुराने सिलेबस का कितना प्रतिशत है वर्तमान सिलेबस, चलिए थोड़ा सा मैं इरेज कर देता हूँ, ठीक है। हाँ, तो पुराने सिलेबस का कितना प्रतिशत है वर्तमान सिलेबस, चलिए इसे हम समझते हैं। इसे मैं बांट दिया हूँ, पहले तो बांट दिया हूँ फ्रेंड्स टॉपिक, पहले तो मैं कर दिया हूँ टॉपिक, उसके बाद old syllabus number of topics यहाँ लिखा हूँ, new syllabus number of topics, प्रतिशत कमी कितना हुआ है, प्रतिशत ज़्यादा कितना हुआ, कॉमन कंटेंट कितने थे। तो व्याकरण में फ्रेंड्स पहले आठ टॉपिक थे, अब हो गए पंद्रह, तो यहाँ पे बढ़ गया कितना एट्टी सेवन पॉइंट फाइव प्रतिशत। ध्यान हड़बड़ाइए मत, बस यही वो सेक्शन है जहाँ पे वृद्धि हुआ है, बाकी सब जगह कमी हुआ है। यहाँ पे थोड़ा सा ठीक है, सात टॉपिक ऐसे हैं जो कॉमन है, मतलब पहले भी पढ़ने थे अब भी पढ़ने हैं, तो आपका जो है थोड़ा सा यहाँ काम आसान हो, हो जाएगा क्योंकि आपने पहल, पहले बहुत सेक्शन पढ़ रखा है। आते हैं पद्य कविता वाला भाग में, तो यहाँ पे फ्रेंड्स ट्रिमेंडस बदलाव हो गया, बहुत बड़ा बदलाव कि पहले लगभग जो भी कंटेंट थोड़ा सा आगे पीछे हो सकते हैं काउंटिंग में, लगभग 130 कविता आपको पढ़ने थे, उसमें भी एक खंड काव्य दामोदर कोराएं जो कि अपने में विशाल था लेकिन मज़ेदार था, ठीक है। तो अब क्या है फ्रेंड्स, देखिए मैं पद्य भाग में थोड़ा सा अब जो नया सिलेबस है उसमें जो कविता है उसे पद्य के रूप में लिया हूँ, पद्य है ही, दस गीत है उसे भी मैं पद्य के रूप में लिया हूँ और दस लोकगीत है उसे भी पद्य के रूप में लिया हूँ। तो अब आपको पढ़ने कितने फ्रेंड्स, तीस, मतलब पहले जो था 130 अब हो गया 30, मतलब 76, मतलब अप्रॉक्स 77 प्रतिशत कमी हुआ है, ठीक है। तो पोएम अपने आप में मतलब मतलब टेंशन वाला चीज़ होता है ना कि मतलब पता नहीं क्या भावार्थ निकल रहा है, क्या निकल रहा है, तो वो वो काम थोड़ा अब आसान हो गया। अब यहाँ पे थोड़ा सा मतलब कम समय में चीज़ों को बहुत अच्छे से किया जा सकता है। आगे है कहानी, तो कहानी में पहले फ्रेंड्स आपको बत्तीस अप्रॉक्स बत्तीस कहानी पढ़ने थे, लेकिन अब यहाँ पे क्या है, कहानी और निबंध दोनों को मैं बता रहा हूँ। अब यहाँ पे आठ कहानी है, नौ निबंध है और दस लोक कथा है। तो लोक कथा को भी कहानी होता है, तो उस तरह से ये को कुल है सत्रह, मतलब अब बत्तीस हो गया सत्रह। यहाँ पे भी फोर्टी सिक्स प्रतिशत का कमी देखा गया। कॉमन कंटेंट की बात करें तो आठ कॉमन है, मतलब जो सत्रह आपको पढ़ने हैं उसमें आठ कॉमन है, तो यहाँ पे भी थोड़ा सा काम आपका हो रखा है, केवल कुछ कंटेंट और आपको पढ़ने हैं। नाटक में फ्रेंड्स पहले चार पढ़ने थे, चार नाटक, अब हो गया एक, मतलब यहाँ भी सेवेंटी फाइव प्रतिशत का कमी हुआ है, लेकिन कॉमन कंटेंट वाला में यहाँ पे एक ही, चूंकि एक ही बचा है तो कॉमन कंटेंट एक है। साहित्य की अन्य विधाएं, यहाँ पे ट्रिमेंडस बदलाव हो गया ना, पहले बीस प्लस, मतलब कुछ सीमित ही नहीं था, यही तो कन्फ्यूजन था पिछले बार कि मेंशन नहीं किया गया था कि आपको क्या पढ़ना है, मतलब अथाह साहित्य की जितनी विधाएं आप ढूंढ ढूंढ के कहीं कहीं से निकालिए, एक एक करके उसे पढ़ते रहिए। तो यह फ्रेंड्स सीधे हो गया जीरो, यानी हंड्रेड प्रतिशत इसमें कमी आ गया। तो नुकसान कहाँ है फ्रेंड्स कि नुकसान है इस वाले सेक्शन में, इस वाले सेक्शन में कि कॉमन कंटेंट कम है, और फ़ायदा कहाँ पे है तो इस वाले सेक्शन में कि सिलेबस कम हुआ है और क्लियर है सिलेबस, क्या पढ़ना आपको क्लियर है कि आपको कौन सा लेखक के बारे में पढ़ना है, डायरेक्ट मेंशन कर दिया कि इन इन लेखक का आप कृति पढ़िए, किनके द्वारा क्या वर्क्स किए गए हैं ये पढ़िए, इनके बारे में पढ़िए, बाकी इतना क्लियर है। तो मतलब अब क्या है कि मतलब पहले जैसा सिलेबस ना मतलब असमंजस वाला नहीं है। तो थोड़ा सा निष्कर्ष यहाँ से क्या निकलता है कि पूर्व के सिलेबस की तुलना में सिलेबस में काफ़ी कमी हुआ है, परंतु कॉमन कंटेंट बहुत कम है दोनों सिलेबस में, ठीक है। यानी पिछले एक वर्ष का जो आपका मेहनत है पेपर टू का, वह लगभग 75 प्रतिशत, लगभग 75 प्रतिशत काम नहीं आया। परंतु इस नए सिलेबस को फ्रेंड्स बहुत कम समय में पढ़ा जा सकता है। और मैं वो जो बोला ना कि इसे एक ऑब्स्टेकल के रूप में देखना है, मैं खुद बता रहा हूँ कि मैं तीन चार एग्जाम में, रिटन एग्जाम में, पीटी में सब में सेलेक्ट हुआ था। कई एग्जाम में मैं नागपुरी रखा था, कई एग्जाम में मैं खोरठा रखा था, कई एग्जाम में मैं हिंदी रखा था। तो इन्हें मैं एज ए ऑब्स्टिकल देखता था। एक सिलेबस मिला था, उस सिलेबस को मुझे पढ़ना है, मुझे पता है मेरे पास दिन भर पढ़, एज ए स्टूडेंट मेरे पास दिन भर पढ़ने का काम है, तो सिलेबस को एकदम पी जाना है और वही काम अभी करना है। मैं मदद यह करूँगा फ्रेंड्स कि जो आप निचोड़ कंटेंट होता है कि मैंने मार्केट से बुक लाया, उसे पूरा मान लीजिए जो लोकगीत वगैरह का बुक देखेंगे तो ये एकदम मोटे मोटे बुक हैं, तो पूरा बुक पढ़ तो लेना ठीक है, एक बार हमने पढ़ लिया, लेकिन क्वेश्चन वहाँ से कहाँ से अराइज हो सकते हैं, क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये सब निचोड़ बनाने का काम हमारा है, Study4Goals का है। तो इन सब का निचोड़ इंपॉर्टेंट कंटेंट आपको as a hand written notes आपको बहुत जल्द देखने को मिलेगा। बाकी classes Study4Goals app पे और YouTube पे भी अपडेट होते रहेंगे। बाकी टेस्ट वगैरह प्रीवियस ईयर पेपर के लिए आप ऐप डाउनलोड कीजिए, वहाँ से टेस्ट लगा सकते हैं। बाकी आप सबको पता है फ्रेंड्स कि फ्री संडे को क्या होता है, Study4Goals पे फ्री मॉक टेस्ट आता है। तो इस संडे को पेपर टू खोरठा जो नया सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग एक टेस्ट आपको देखने को मिलेगा, तो उसे आप जरूर दीजिएगा। और फिर थोड़ा नया फील है, बाकी तो क्या कर सकते हैं, नुकसान तो हुआ ही है, मेहनत तो हमारा बेकार गया ही, लेकिन मेहनत तब तक बेकार नहीं है, मतलब मान लीजिए आपका एग्जाम हो और आपका सिलेक्शन हो जाए तो समझिए मेहनत बेकार नहीं गया, ठीक है, मतलब वो बेकार नहीं है। अब ज्ञान कहीं ना कहीं काम आ जाता है। थोड़ा सा अगर आप देखेंगे ना तो ये सिलेबस ना मतलब थोड़ा जेपीएससी का सिलेबस से मिलता जुलता है, तो अगर आप जेपीएससी वगैरह का तैयारी कर रहे हैं तो वो उस मामले में भी यह सिलेबस आपको काम आने वाला है। तो ठीक है, बाद में अलग से पढ़ते हैं, उससे अच्छा अभी ही पढ़ ले रहे हैं कि सीजीएल में भी जॉब हो जाएगा और एक बार थोड़ा सा ग्रेड अपना ग्रेड पे भी बढ़ा सकते हैं, छियालीस सौ से चौवन सौ जा सकते हैं, ठीक है। बाकी खोरठा का पिछले एक साल से लगातार क्विज हो रहा है Study4Goals के टेलीग्राम चैनल पे। अब यहाँ आप देखिए ये जो है ना डाटा बदल गया, तेईस सौ प्लस हो गया, ठीक है। तो तेईस सौ प्लस बच्चे Study4Goals टेलीग्राम चैनल पे Daily Quiz का हिस्सा बन रहे हैं। बाकी यह जो पेपर टू का पचास प्लस फुल लेंथ टेस्ट और टेन विगत वर्ष के पेपर्स और दो सौ plus topic wise sectional test, तो ये सब अपडेट होंगे नए सिलेबस के अनुसार। सोचिए हम लोगों ने चौवन सिलेबस सेट्स बनाए हैं, तो स्टूडेंट को तो नुकसान हुआ ही है, क्योंकि स्टूडेंट एज ए स्टूडेंट आप देखेंगे तो आपको सेट लगाने, लेकिन एज ए टीचर क्या होता है कि पूरा किताब ढूंढना होता है। कई बार चार क्वेश्चन देखेंगे ये अच्छा नहीं है, ये अच्छा नहीं है, उनमें से एक छांटते थे। उस तरह से हमने 54 फुल लेंथ टेस्ट तैयार किए हैं उस सिलेबस के अकॉर्डिंग, और देखिए पल भर में चीज़ें बदल गया। तो कोई नहीं, ये दुनिया का रूल है ना, तो फिर उस रूल को जब चीज़ें हमारे कंट्रोल में नहीं है ना, तो जो दिया जा रहा है उसे एक्सेप्ट करना है और उसे क्या करना है, उससे मतलब मंजिल को हासिल करने है, अपने गोल को हासिल करने है। क्योंकि प्रॉब्लम दुनिया में कोई नहीं सुनने वाला है। आप जब तक सक्सेसफुल नहीं है तब तक आपके पास कितना ज्ञान है, बहुत ज्ञान है, आप अगर सक्सेसफुल नहीं है तो लोग कटाक्ष मारेंगे, कमेंट करेंगे। तो बेहतर है कि एक स्ट्रेट फॉरवर्ड होके, मतलब कम सिलेबस टू द सिलेबस होके मेहनत से पढ़ा जाए और एग्ज़ाम ओरिएंटेड पढ़ा जाए और सिलेक्शन लिया जाए। बाकी लाइफ तो है ही ज्ञान अर्जित करने के लिए। तो हम लोगों का पूरा प्रयास होगा और ये जो पुराने स्टूडेंट इन कोर्सेज से जुड़े हैं कंप्लीट खोरठा कोर्स से, उन्हें कोई नया चार्ज या फ़ी नहीं देना होगा, क्योंकि जब एग्ज़ाम ही नहीं हुआ तो फिर आपके पैसा का मतलब मतलब ही नहीं है ना। बाकी Study4Goals को आप ये सहयोग कर सकते हैं कि आप मन से पढ़िए, सिलेक्शन दीजिए, तो हमें भी ना गर्व फील होगा कि हमने जो मेहनत किया, हमने जिन्हें पढ़ाया, वो आज सचिवालय सहायक के रूप में आ, क्या कहते हैं, मंत्रालय में बैठ रहे हैं, मतलब सच, मतलब रांची के जो जितने भी सचिवालय है वहाँ पे बैठ रहे हैं। तो ये बस यही चाहिए Study4Goals को और कुछ नहीं। बाकी यही एक नोटिस भी था कि आप कोई वैसा बात नहीं कि आपको दोबारा इन कोर्सेज से नहीं जुड़ना पड़ेगा। अब जो नए लोग हैं वो जुड़िए, ज़रूर जुड़िए और बैक टू बैक यहाँ पे कंटेंट मिलेंगे और हमारा बेस्ट मतलब बेस्ट प्रयास होगा कि बैक टू बैक अच्छे कंटेंट आपको डिलीवर करें। बाकी झारखंड GK आप मजबूत करना चाहते हैं तो साढ़े सात हज़ार क्वेश्चन का है ये, ज़रूर जुड़े। आप बहुत से स्टूडेंट इनसे जुड़ते हैं और तारीफ भी करते हैं और इधर उधर बुक में थोड़ा सा क्या है कि एरर है, लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि आप चीज़ों को रिपोर्ट कर सकते हैं, तो जैसे रिपोर्ट होता है हम कंटेंट को अपडेट कर देते हैं। और ऐसा नहीं कि हम कम कंटेंट को अपडेट किए तो आपको नोटिस नहीं गया, जैसे कंटेंट अपडेट होते हैं उसे हमारे दूसरे प्लेटफॉर्म पर उसे एज ए क्विज वगैरह उन क्वेश्चन को अपडेट किया जाता है। बाकी फ्रेंड्स ध्यान रखिए कि वक्त को बदलने में ना वक्त लगता है, बस धैर्य के साथ मेहनत करते रहें, एक दिन सफलता जरूर मिलेगा, ठीक है। और उसका जीता जागता एग्जाम्पल है ये, थोड़ा सा इतना समय नहीं लगेगा, वो थोड़ा महीनों का बात है, अगर आप पढ़ते रहेंगे तो ज़रूर आप सक्सेसफुल होंगे। तो फ्रेंड्स ढेरों शुभकामना के साथ all the best for your upcoming exams and for your preparation. बाकी एक बार ठान लिए हैं तो सिलेक्शन लेके रहना है, इसी ध्येय वाक्य से ईच एंड एवरी सेकेंड पढ़ाई में लगाना है। हमारा कोशिश होगा कि बहुत कम समय में, मतलब जो चीज़ें आपको घंटों में पढ़ने को मिलता है कहीं, वो चीज़ों को मैं 20-20 मिनट, 10-10 मिनट, 15-15 मिनट में आपके लिए निचोड़ के रूप में लाऊंगा और उसका असर टेस्ट के रूप में दिखेगा। टेस्ट हर जगह लगाइए, टेस्ट मॉक टेस्ट ही, मतलब मॉक टेस्ट ही आपको अपनी तैयारी को जांचने का पैमाना है। तो टेस्ट मॉक टेस्ट क्या है, चूँकि हार्ड कॉपी कहीं मिले, कहीं पे ऑनलाइन मिल रहा है, तो हर जगह लगाइए, वो कभी नुकसानदायक नहीं है। तो उससे ही पता चलता है अगर आप 90 प्लस स्कोर करें मतलब आपका तैयारी ठीक ठाक है, क्योंकि सेट करने वाले मेहनत करते हैं, चीज़ों को कोई भी हो अच्छे से सेट करते हैं। तो वहाँ से अपने आप को नापिए और सेट लगाइए। फिलहाल क्या है कि जो बच्चे सेक्शन है उसे हम लोग जल्दी जल्दी पढ़ लेते हैं ताकि 15 दिन बाद से केवल सेट वाला पे काम होगा। तो चलिए again thanks for watching this video. अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और शेयर भी कीजिए, ठीक है। चलिए बाय बाय एंड टेक care.